नमस्कार, मेरा नाम अखिलेश है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Akhilesh Hotelier पे। तो आज का जो टॉपिक मैंने जो चूज़ किया है, कितने लोगों ने आ, सोचा है कि मैं hotel management करूंगा? Hotel management करना आज के ज़माने में और आज से करीबन 25-30 साल पहले, जहां मैं 20 साल पहले किया करता था, उसमें बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। पहले लोग क्या करते थे, अ, नौकरी बड़ी आसान से मिल जाती थी। कहते थे कि यार ज़्यादा hotel management में पढ़ना नहीं है, ज़्यादा कुछ नहीं, वहाँ के लोग लफंडर हैं, लफंगे हैं, टाइम पास करते हैं। यदि आपने ये सोच के hotel management करना चाहते हो तो अभी से बोरिया बिस्तर बांध लो और आप उसको कहीं और चले जाओ, क्योंकि भाई साहब कंपटीशन हर जगह है। अच्छे इंजीनियर, बुरे इंजीनियर, अच्छे डॉक्टर, बुरे डॉक्टर, यहाँ तक कि वकील जो है दिन भर काम बेचारा कितना पढ़ता है, साल भर, 2 साल, 3 साल, 4 साल, उसके बाद वो लॉयर बनता है। लॉयर बनने के बाद उसको कभी-कभी मैंने कितने लॉयर्स को देखे हैं कि यार करोड़ों में कमा रहे हैं, और कुछ लॉयर्स जो हैं वो आपको रोड के पास चाय टपरी पे चाय पीते हुए मिल जाएंगे, तो वैसे भी वकील आपके पास मिल जाएंगे, वैसे भी डॉक्टर आपको मिल जाएंगे जो कि बड़े-बड़े हॉस्पिटल खोल चुके हैं। लेकिन there are certain doctors वो अभी भी बेचारे एक छोटा सा क्लिनिक रोड साइड पे उन्होंने खोल के रखा है, 10 रुपया, 20 रुपया, अरे 10 रुपया 20 रुपया तो नहीं, अब 50 रुपया, 100 रुपया, 200 रुपये की बात करते हैं, वो छोटे वाले भी। लेकिन वैसा ही आपको आ, लोग मिल जाएंगे, हर वर्ग में मिल जाएंगे। ऐसा नहीं, हमारे पापा जब कहते थे कि हम जब छोटे थे तो यार आप इंजीनियर बनो, आप डॉक्टर बनो, ये सारे चार प्रोफेशन ही हुआ करते थे। इवन कोर्स जो कॉमर्स लेता था उसको लोग नीची नज़रों से देखते थे, बड़े मतलब तिरस्कार की नज़रों से देखते थे। यार इसने, मेरा भाई जो है, मेरा छोटा भाई, उसने साइंस लिया तो लोग वाह भाई, हम भी कहते हैं वाह साइंस लिया तू, यानी मतलब जो साइंस लेता था वो पढ़ा लिखा कहलाता था, यार बहुत पढ़ने में तेज है। यदि कॉमर्स लिया ठीक है यार एवरेज है पढ़ने में, लेकिन जिसने आर्ट्स ले लिया बोलता है इसको पढ़ना नहीं था इसलिए उसने आर्ट्स ले लिया, टाइम पास करना था इसलिए आर्ट्स ले लिया। तो यदि इस माइंडसेट से आप आए हैं तो प्लीज़ अभी से आप कुछ भी मत करो। आ, हो सके तो आप अपने लिए कोई छोटा सा बिजनेस देख लो, या टाइम पास करना तो प्लीज़ मत आइए इस इंडस्ट्री में। बट येस, यदि आपने ये सोचा है कि hotel industry, hotel management करना है तो you are most welcome. तो मैं जो आज टॉपिक लेकर आया हूँ वो है आपका hotel management करना क्यों चाहिए? तो यदि आपने होटल इंडस्ट्री ज्वाइन कर लिया है, सपोज़ आपने एडमिशन ले लिया है, दाखिला ले लिया है, तो बुरा मत मानिए। In fact I am telling you there is lot of avenues. मेरे टाइम में जब मैंने hotel management किया था, उस समय कोई ऑप्शन ही नहीं था होटल के अलावा, और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्रूज़ को जानते थे, उसके बाद उसके अलावा कुछ नहीं जानते थे। लेकिन आज के ज़माने में आप सोच लीजिए, सपोज़ आपने hotel management ग्रेजुएट हो, पहले क्या होता था, हमें ब-, बताया नहीं जाता था कि डिप्लोमा क्या है, अ, डिग्री क्या है, तो हम डिप्लोमा को ही डिग्री समझ लिया करते। बट यदि आपको मौका मिले तो एक अच्छे hotel management institute जिसकी, अ, आप बैकग्राउंड ज़रूर चेक कर लें कि उस इंडस्ट्री की, अ, जो hotel management, अ, जो इंस्टीट्यूट है उसका बैकग्राउंड कैसा है, उसके प्लेसमेंट कैसे है, अ, उनका जो, अ, कोर्सेस, टीचर्स कैसे हैं, प्लीज़ ये सब चेक कर लीजिए। मेरे हिसाब से सपोज़ आप hotel management करना चाहें तो आप आईएचएम के थ्रू ही कीजिए, जो, अ, अ, आई थिंक वो बहुत अच्छा होगा। आप प्राइवेट कॉलेज भी कर सकते हैं if you have got lot of money. बिना पैसे के तो पूजा होगी नहीं यहाँ, मैं जानता हूँ, बट, uh, मेरे हिसाब से इफ़ यू ट्राई पूसा और, uh, आईएचएम भोपाल, uh, कैलकाटा में भी है, so you must try all those, uh, institute. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो hotel management करने के बाद आपके रास्ते क्या-क्या खुल जाते हैं। Hotel management करने के बाद if you are hotel management graduate, you can become chef, you can become, uh, uh, F and B manager, you can become a front office manager, even you can become a housekeeping manager. ये तो हुई होटल की बात। होटल के अलावा क्या, अलावा क्या, यदि मैं hotel management कर रहा हूँ, भैया मैं बता रहा हूँ, hotel management वाले जो होते हैं उनको इतनी ट्रेन कर दे, उनका ईगो का इतना कचूमर बना दिया जाता है, उसका ईगो का इतना, अ, दबाव कर दिया जाता है, उनको इतना, अ, अ, प्रताड़ना की जाती है कि वो कोई भी काम करने को तैयार होते हैं। इसलिए जब वो hotel management ग्रेजुएट से निकलते हैं, क्योंकि उनको छः महीने ट्रेनिंग, उसके बाद फिर वोकेशनल ट्रेनिंग, इस पे भी मैं एक टॉपिक बनाऊंगा। अ, अ, इसके बाद मैं शायद आपको आईटी, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, उसके बाद वोकेशनल ट्रेनिंग और उसके बाद व्हाट इज़, uh, जॉब ट्रेनिंग, उसके बारे में बताऊंगा। तो प्लीज़ वेट कीजिएगा उस वीडियो के लिए भी, शायद मैं कल ही लेकर आ जाऊँ। अ, तो चलते हैं उसके बाद कि hotel management ग्रेजुएट क्यों इतने स्मार्ट होते हैं। आजकल क्या है, हर इंडस्ट्री, अभी सपोज देखिए मल्टीनेशनल कंपनी, अ, वो आजकल कॉन्फ्रेंसेस खोल चुकी है, उनकी मीटिंग्स होती हैं, उनके लिए, अ, वो फंक्शन कंडक्ट करते हैं एक होटल से दूसरे, तो वो क्या करते हैं, वो एक इवेंट मैनेजर रखते हैं, दे कॉल ऑपरेशन मैनेजर। और वो ऑपरेशन मैनेजर कहाँ से लेते हैं? Hotel management से लेते हैं। सपोज किसी मल्टीनेशनल सॉफ्टवेयर कंपनी में आपको काम मिला है, काम तो क्या करना है सर, आपको कैंटीन भी चलाना है वहाँ का ना, यदि आपको इवेंट मैनेजर बनना है उस कंपनी का तो भी आपको Hotel management आपको आना चाहिए, वो इंडस्ट्री के लोगों को ही, को ही लेते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप Hotel management करके आपने कुछ गलत किया है। Hotel management जैसे सोल्जर होता है ना, पूरी ट्रेनिंग लेके उनको ना सोने का फिक्र रहता है, ना उठने का फिक्र रहता है, ना कब वो मुंह धोया कब क्या किया, वो हमेशा वर्दी में लड़ने को तैयार रहता है। उसी तरह Hotel management वालों की भी ट्रेनिंग वैसी होती है। तो जो वो निकल के आते हैं वो पक के निकल आते हैं। आपके लिए रास्ते बहुत खुले हैं। आप चाहे तो आप इवेंट मैनेजर बन सकते हैं, आप चाहे तो आ, किसी कंपनी में आप ऑपरेशन मैनेजर बन के जा सकते हैं। आजकल तो मैंने देखा है कि आ, आ, क्या कहते हैं यार उसको, हॉस्पिटल, या या आजकल हॉस्पिटल में भी आप चला सकते हैं, आप हॉस्पिटल में ऑपरेशन वहाँ का एफएम भी चला सकते हैं। आजकल पीवीआर में आपको जॉब मिलता है। तो भाई साहब, यदि आप लोगों ने ये सोचा है कि मैं इंडस्ट्री ज्वाइन करूँगा तो please you are most well welcome, but जीवन आसान नहीं होने वाली, मेहनत करनी पड़ेगी आपको। आपने जो तीन साल जो आपको इंस्टीट्यूट में पढ़ना है वो आप बड़ी ईमानदारी से पढ़िए, जैसे कि डॉक्टर्स पढ़ते हैं, जैसे इंजीनियर पढ़ते हैं, जैसे कि आपके आ, बाकी सारे लोग जो आईएएस आईपीएस पढ़ने के लिए करते हैं ना भैया, बिना मेहनत का कुछ नहीं मिलने वाला आपको। सो बेटर है कि यदि आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे Hotel management ही करना है तो प्लीज़ आज से ही अपने कमर कस लीजिए, आप अच्छी तरह पढ़िए, आप अपनी ट्रेनिंग को फुलफिल कीजिए। आपकी जो लाइकिंग है डिसलाइकिंग आपको बस उस ट्रेनिंग के दौरान ही पता चल जाएगा, और आप एम कीजिए कि you should become a best, because आप जब भीड़ में रहोगे, यदि आपके पास स्किल नहीं है, suppose if you don't have a skill. अच्छा, मैं एक बात और बोलना भूल गया, कल मैं ना एक मेरे बहुत ही पुराने मित्र थे मिस्टर इरफान अहमद, इनसे मैं मिला हूँ करीबन 16 साल पहले, 16-17 साल पहले कलकत्ता में एक छोटे से होटल में मैं छः महीने के लिए, एक स्टेडल होटल था, उसमें छः महीने के लिए काम किया था। तो यहाँ वो आते थे बार में टिप्स देने के लिए, तो उनको मैं मिला। आपको मालूम है वो आपका खुद का वो बारटेंडिंग स्कूल चलाते हैं, बारटेंडिंग से भी पैसा कमाते हैं। उसके बाद सारे पार्टियों में जो उनकी जो पीआर एजेंसी है, उनका जो पीआर है, एक पार्टी से दूसरा पार्टी करने के बाद सो उन्होंने अपना नाम इस तरह बनाया है कि उनको काम की कमी कभी नहीं है और खुद तो काम करते ही करते हैं, वो उन्होंने करीबन 50-60 लोगों की टीम खड़ी कर रखी है जो कि वो पार्टी करते हैं, उससे पैसा कमाते हैं। सो यदि आपके पास दिमाग है ना, hotel management वालों के पास बहुत दिमाग होता है। तो guys you need to improve yourself. आप कभी भी इंट्रोवर्ट बन के नहीं रह सकते। आपको ये सोचना पड़ेगा कि दरवाज़ा तोड़ के मुझे अपने घर के लिए रोटी कमानी है, तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है कि सामने वाला क्या सोचता है क्या नहीं सोचता। प्लीज़ आप अपनी मेहनत को तवज्जो दीजिए, उसके बाद सब ऊपर वाले के ऊपर छोड़ दीजिए। Because God has never made anything bad. आपके लिए कभी उसने बुरा नहीं सोचा, वो जो भी सोचा होगा अच्छा ही सोचा। तो सिर्फ अपना कर्म करते रहिए, बाकी की बाकी की चिंता आप मत कीजिए। तो इस अच्छा मुझे ये लग रहा है कि थोड़ा वीडियो लंबा हो गया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आए हो तो please do like, share and subscribe the Akhilesh hotelier. Motivation बना रहेगा तो मुस्कुराते रहिए। अरे यार ड्यूटी जाने का टाइम हो गया, आपके आपके वीडियो बनाने के चक्कर में मैं खुद लेट हो गया। सो अंटिल then नमस्कार।